हेलो प्रेंट स्वागत आपका मेरी यूटूब चैनल में पिछली वीडियो में हमने सर्च की फंक्शनालिटी को क्रियेट किया अगर मैं यहाँ पर आके नौइस लिखता हूँ तो मुझे नौइस के जो दो प्रोड़क्ट है वो मुझे मिल रहा है पर अगर मैं यहाँ पर गलत प्रोड़क का नाम लिख्क ए सर्च करता हूँ तो मुझे यहाँ पर ब्लेंक पेज मिल रहा है तो हमें यहाँ पर एक error message तो show कराना पड़ेगा तो यहाँ पर हम इस तर्वी के-से error message शो कराएंगे कि यहां पर लिखे आएगा no product show तो उसके लिए फिर से हम जाएंगे और यहां पर यह सर्द है यहां पर हम एक कंडिशन लगाएगे यहां पर हम if condition का use करेंगे तो यहां पर सबसे बज़े तो मैं एच्टू में लिख देता हूँ search result एच्टू और यहां पर लिखेंगे search result यह लिख दिया search result अब वो उपर के और print होगा तो यह यहाँ पर आ रहा है तो उसको हमें container में wrap करना पड़े गया जिस्ते यह बीच में आए तो यहाँ पर एक div लगाएंगे अगर यह container क्या है तो आपको पता है नहीं हो तो यह container एक booster की class है container तो मैंने इसको wrap किया container में तो यह कूछ बीच में आ जाएगा तो यह बीच में आ गया है तो उपर से यह चिपक क्या रहा है तो यहाँ पर हम vr tag का use करेंगे तो यह मैंने vr लिखा तो यह मुझे यहाँ पर यह मिल रहा है यहाँ पर अभी कोई result नहीं है तो हमें यहाँ पर एक error message class होना चाहिए कि no product found तो यहाँ पर हम एक if का use करेंगे तो यहाँ पर लिखेंगे if हमने यहाँ पर किसका use किया था product का use किया था तो अब हम यहाँ पर लिखेंगे product pro duct product फिर pipe symbol और यहाँ पर लिखेंगे length l e n d t at length फिर इस तरीके से one लिखेंगे अगर मैं यहाँ पर यहाँ पर हम error message लिखेंगे तो यहाँ पर लिखेंगे no product found product found f o u nd और यह जो हमने if start किया था उसको end भी करना पड़ेगा तो यहाँ पर लिखेंगे and if तो यह हमने लिख दिया and if अब भी मुझे यहाँ पर कोई product नहीं मिल रहा तो यहाँ पर मुझे no product found मिलना चाहिए तो यहाँ पर आ गया no product found अगर मैं यहाँ पर product सही product को search करता हूँ तो मुझे no product found नहीं मिल रहा है अभी के लिए अगर मैं गलत product को search करूँगा तो यहाँ मुझे मिलेगा no product found तो आप इस तरिके का UI यहाँ पर create कर सकते हो अगर आप चाहे तो bootstrap से इसको अपनी तरह कैसे design कर सकते हो अगर आपको मेरी यह video अच्छी लगी हो तो please video को like कर देना और channel को भी subscribe कर देना thanks for watching